Hello students, हम कर रहे हैं income tax, income tax के अंदर अभी हमारा chapter चल रहा है income from salaries, income from salary के अंदर हमने allowances कर लिये थे, perquisite start किये थे last lecture में, perquisite में हमने एक perquisite कर लिया था जिसका नाम था rent free accommodation, यादे मैंने अच्छे से table बनाई थी आपको, है ना, आज हम आगे बढ़ रहे हैं और एक और perquisite कर रहे है वो है, valuation of use of motor car, perquisite का नाम जो है, वो है motor car, motor car की facility प्रोवाइड करा देता है, अगर employer, यानि कि boss अपने employee को, करमचारी को, ठीक है, है ना, यानि कि company जो है, अपने employee को, करमचारी को, motor car की facility भी दे रहे है, car provide कर रहे है, तो इस case में, वो जो car provide की जा रहे है, वो भी एक तरह क perquisite है, और वो taxable होगा, लेकिन इसमें बहुत सारे circumstances परिस्तितिया होती है, car किस की है, खर्चा कौन दे रहा है, petrol का खर्चा मिल रहा है, उसका use क्या हो रहा है, बड़ी car है, या छोटी car है, तो बहुत सारे confusion से होती है, तो मैं आपर आपको एक और table भनवाने वाला हूँ, और उस एक table से आपके ये जो दो तीन पेज की theory है, car वाली, motor car वाली, perquisite वाली, वो एकदम अच्छे से clear भी हो जाएगी, याद भी हो जाएगी, और कोई confusion भी नहीं रहेगा, जैसा कि मैंने rent free accommodation में कराया था, वैसा का वैसा हम इसमें भी करने वाले हैं, ओके, चलिए start करते हैं, तो इसके अंदर table जो है, वो कुछ आपके सामने में मनाता हूँ, और ये table आपको याद कर लेनी है, उसके बाद सारे numerical question, motor car वाले बड़ी आसानी से आप कर पाएंगे, और इसके साथ में ही, theory अगर exam में आती है इसके बारे में, तो उसको भी बिना रटे, simply आप लिख पाएंगे, ठीक है, तो इसमें जो column से, first होता है, serial number का, second column होता है आपका, honor कौन है, उस car का, ठीक है, third column होता है, कि खर्चे कौन बोर्ण कर रहा है, और last वाला जो column होता है, वो है, use के लिए, कि उस car का use, valuation, उस car का हम valuation कैसे करेंगे, तो देखिए, तो मैं एक बार लिखा देता हूँ, आपको यहाँ पर, यह है, serial number, यह हो जाएगा, honor of the, car का honor कौन, expense borne बाहे, उस car के खर्चे जो है, वो कौन बोर्ण करता है, अब कोई बोलेगा, सरकार का क्या खर्चा हो गया, बहिया, जब लोगे तब पता चलेगा, कार लेना आसान है, उसके बाद उसको चलाना ही मुस्किल है, maintenance, petrol, वैसे भी महेंगा हो रखा है न, तो कर्चे तो होंगे उसके, उसके बाद हम उसका valuation करेंगे, इन सब बेसिस के उपर, valuation, यानि की मुल्यांग का ही, कार का मुल्य कितना होगा, कितना perquisit मान के उसको taxable करना है, इसके अंदर फिर आपकी जो चीजे होगी, valuation के अंदर, मुल्यांग के अंदर, तो इसमें एक तो होता है, कार का use कहा हो रहा है, office use, कार का use कहा हो रहा है, office use, एक तो ही कार का office use हो गया, एक आपका उफ यूज़ होगा प्रस्णल यूज़ करमचारी जो है एम्प्लोई जो है उसका प्रस्णल ही अपने काम के लिए यूज़ कर रहा है ऑफिस का कोई काम नहीं है और धाड हो गया मिक्स मिक्सड यूज मिक्स मतलब समझ गये न आफिस के यूज में भी चला रहा है उस कार को, घर के कामों में भी चला रहा है, बस employee ने दे दी है, मज़े कर रहा है, तो अब देखो यहाँ पर मज़े करेंगे तो text तो लगेगा, अगर office यूज होता है, तो क्या होगा, personal यूज करता है, तो क्या होगा, और mix यूज होता है या big car, अगर किसी car की CC होती है, वो 1.66 CC तक है, 1.66 CC तक है, अना up to 1.66 CC 1.66 CC up to, तो वो small हो गया, अगर car 1.66 CC से ज़्यादा है, more तो फिर वो car कैसी हो जाएगी big car हो जाएगी, ओके बास, अब देखिए यहाँ पर, यह तयार है, आपका एक दब, पूरा का पूरा टेबल, अब हम one by one करेंगे, और उसको अच्छे से समझेंगे की valuation कैसे कर रहा है, सबसे first number first number क्या है, honor कोन है car का ठीक है, ऐसे चलेंगे अपन, तो मान लेते car का जो honor है यानि की car किस की है, किस के पैसो से आई भी है, तो car का honor जो है वो है, employer employer मतलब समझ गए ना company business boss सेवा योजग, नियोकता सुधिंदी में बोलते हैं, okay expense bond कौन करता है, employee नहीं लिखा है बटा, मैंने employer लिखा है और जोनोंने मेरे previous lecture देखे हैं आपर मैंने बताया है, employer मतलब boss हो गया आपका, business man ठीक है, employer खर्चे भी employer कर रहा है car भी employer की है 100% खर्चे कौन कर रहा है, employer कर रहा है 100% car भी employer की, खर्चे भी employer कर रहा है और उसको चला कौन रहा है, employee तब भी तो perquisite हुआ क्योंकि हम तो employee की salary का evolution कर रहने, कर्मचारी उसको चला रहा है किसके लिए चला रहा है? अगर वो चला रहा है, office यूज की लिए तो GUY का परक्यूजिट, का इक मज़े kaur दे दी है, petrol का कहरचा दे दी है और office के टूर से इदर उदर गुमा रहा है office के काम से इधर उदर गुमा रहा है तो employee को क्या मज़ा है इसमें और जो मज़ा ही नहीं आया तो काहे का tax तो यह employee की salary कहा होगी यह तो office purpose के लिए चल रहा है business purpose के लिए गाड़ी यूज हो रही है उल्टाई employee को तो काम करना पड़ रहा है तो निल इसका कोई valuation नहीं होगा और इसके उपर valuation हो गई नहीं तो पर क्यूजन मानेंगे नहीं और ना इसके उपर कोई tax होगा ना यह चीज सेलरी में जाके एड होगी employee के प्रस्नल यूज कर रहा है कार employer की कार boss की खर्चे boss कर रहा है employee उसको कहां यूज कर रहा है व्यक्ति गत प्रस्नल यूज बच्चों को गुमा रहा है फिरा रहा है मजे कर रहा है तो फिर वैया जो valuation होगा वो होगा maintenance expense उस एक साल में उस कार के जितने भी maintenance expense है चाहे हो पांच अजार हो दस अजार हो बीस जार हो पच्चीस जार हो तीस जार हो जो maintenance expense है वो माना जाएगा perquisite यानि कि वो एक सुईदा का खर्चा माना जाएगा और वो salary में जाके add होगा फिर उसके उपर tax लगेगा ओके ठिक और मिक्स यूज हो रहा है तो मैंने यहां बोला स्मोल कार है या फिर बिक अगर छोटी कार है तो उसका वैलुशन कैसे होगा उसका वैलुशन होगा अठारा सू रुपे वाला 1800 रुपीज पर मंत अगर चार महीने काम कार चली है तो अठारा सू प्लस फोर कर दो दस महीने कार उसने यूज करी है तो अठारा सो मल्टिप्लाइबाट 10 कर दो 18,000 हो जाएगा पूरे बारा महीने यूज ही है तो 1800 को 12 से मल्टिप्लाइब कर देंगे प्लस प्लस क्या सर अब प्लस देखो अगर 900 रुपे एड हो जाएंगे पर मंत के हिसाब से अगर ड्राइवर भी प्रोवाइड कराया है मतलब employee खुद गाड़ी नहीं चला रहा है गाड़ी कौन चला रहा है ड्राइवर चला रहा है और उस ड्राइवर की सेलरी वगयरा भी पेन कौन कर रहा है company कर रही है बहुत कर रहा है एंप्लोयर कर रहा है तो इसका मतलब दो दो मज़े एक तो गाड़ी दे दी फिरी में और इसके अलावा ड्राइवर भी दे दिया साथ में तो यहां पर अठारा सो पर मन्त उस गाड़ी के 900 रुपे पर मन्त ड्राइवर की सेलरी और यह दोनों मिलकर के जो आएगा अमाउंट वो टेक्सेबल होगा एंप्लोई के हैंड में उसकी सेलरी में वो एड होगा उसे हम पर क्यूजिट बो लेंगे नेक्स्ट बिग कार हो तो क्या होगा सेम अठारोस्व की जगह से कितने हो जाएंगे चोवी सो रुपे पर मन्त बड़ी काड़ी है तो और ड्राइवर सेलरी वही रहेगी नोस अब ड्राइवर को तो गाड़ी चला नहीं बड़ी हो या छोटी उससे क्या फरक पड़ता है ड्राइवर सेलरी तो यह हो गया फर्स्ट पॉइंट क्या फर्स्ट पॉइंट था कार किसकी एंप्लोएर की खर्चे भी कौन कर रहा है एंप्लोएर कर रहा है कंपनी की गाड़ी कंपनी खर्चे कर रहा है अगर उस गाड़ी का एंप्लोई चला रहा है उसका यूज कर रह ब्रैश्णल यूज कर रहा है तो मेंडरिने से एक्सपेंस दोनों use कर रहा है तो देखना पड़ेगा गाड़ी बड़ी ए चोटी बड़ी चोटी गाड़ी है तो आठारा सो रुपय तो हैं ड्राइवर दिया तो 900 और बड़ी गाड़ी है तो चोवी सो रुपय तो परमद है और 900 रुपे ड्राइवर की अब आईए next next है आपकी गाड़ी जो है वो तो है employer की second point company की गाड़ी है पर उसके उपर खर्चे कौन कर रहा है? वो employee कर रहा है अच्छा पैट्रोल वगेरा employee डला रहा है maintenance expense कौन कर रहा है? employee कर रहा है, करमचारी कर रहा है बस गाड़ी दे दी यह रही गाड़ी अमारी तरफ से इसमें पैट्रोल ले रहा हो और चलाओ ठीक अब अगर इसका office use हो रहा है तो तो भाईया बिल्कुल prerequisite माना ही नहीं जाएगा और ऐसे employee कहां मिलेंगे जिसको खुद के पैट्रोल पर office का काम कर रहे है है ना, तो यहां पर तो employee विचारा पहले ही घाटे में हो कहां उसके लिए taxable करेंगे ठीक है, हाँ, बट अगर personal use कर रहा है तो पैट्रोल भले उसने डलवाया है लेकिन कार तो मिली ना तो actual expense जो इसने खर्चे किये हैं, वो सारे के सारे perquisit माने जाएंगे, ठीक है, उतने रुपे के मजे लिए उसने और इसके साथ में अगर mix use हो, और small car हैं, तो यहां हो जाएगा आपका 600 पर मत अब आप बोलो के sir, यहां अठार असो था यहां 600 क्यों था, क्योंकि यहां अठार असो इसलिए था, क्योंकि employee को ज्यादा मजा आ रहा था, गाड़ी भी वो company की थी, खर्चे भी company कर रही तो ज्यादा मजा तो ज्यादा valuation हो गा उसका tax ज्यादा लगेगा उस amount पर और यहां पर गाड़ी तो company की लेकिन खर्चे भीचारा employee कर रहा है, इसलिए चलो ठीक है, खर्चे पहले से कर रहा है, तो 600 पर मंत प्लस अगर ड्राइवर है तो हो जाएगा 900 पर मंत ड्राइवर सेलरी, ठीक है, और यहां हो जाएगा 900 रुपीज, परमत अगर बड़ी गाड़ी है तो और प्लस 900 रुपीज किसके ड्राइवर, तो ड्राइवर सेलरी हमेसा कितनी रहनी है, 900 रुपीज ही रहनी है, यह आप याद रखना मेसा, बस यह हो गया, ठीक, अब आगेते हैं, लास्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट देखना बड़ा इंट्रेस्टिंग है, इस बार और खर्चे कौन कर रहा है, वो खर्चे जो है, वो कर रहा है, एम्प्लोयर, तो कंपनी ने बोला होगा, तुमारे घर पे गाड़ी बढ़ी है, किस ते बढ़ रहे हो फालतु की, ले क्या हो, पैट्रोल हम बरवा देंगे, तुम चलाओ, अब उसमें ऑफिस यूज हो रहा जो कर रहा है कौन, एम्प्लोयर, वो एक्चुल एक्स्विद्स, ठीक है, अब यहाँ पर मिक्स यूज, मिक्स यूज कर रहे हैं, तो इसमें देखो, आपने कितना अमाउंट रिसीव किया है, अमाउंट रिसीवड फ्रॉम, थोड़ा इदर फोकस करना बढ़ा, यहार है, देखो मैंने क्या लेका, अमाउंट रिसीव फ्रॉम एम्प्लोयर, कौन रिसीव करेगा अमाउंट एम्प्लोयर से, एम्प्लोई, क्यों गाड़ी एम्प्लोई की ए, खर्चे कौन कर रहा है, एम्प्लोयर कर रहा है, तो एम्प्लोयर कुछ खर्चे, गाड़ी म प्लास अगर ड्राइवर है तो 900 रुपीज पर मन ड्राइवर की सेल वह उसमें से लैस करना है यह लैस वैस कुछ नहीं था उपर वाले में देखो 600 900 800 900 वो मान के 12 से मल्टिप्लाई करना था यह यह परक्यूजिट नहीं है जो amount received हुआ है employer से उसमें से यह 800 900 दोनों जोड के और जितने महीं ने यूज़ हुआ है उसका डिवाया मल्टिप्लाई करके यह चीज हो जाएगी less फिर जो आएगा यह है value परक्यूजिट इसको परक्यूजिट की क्या मानी जाएगी value माना जाएगा ओके और अगर गाड़ी हो आपकी बड़ी तो amount किता receive किया employer से from employer company से किता पैसा मिला खर्चे के लिए उसमें से less हो जाएगा 1800 रुपीज की जगह हो जाएगा 2400 रुपीज पर मन्त प्लस अगर driver है तो 900 रुए ड्राइवर नहीं है तो नो सो नहीं है ड्राइवर सेलरी यह हो जाएगा लैस फिर जो amount आएगा उसको परक्यूजिट की value माना जाएगा उसे परक्यूजिट value मानकर employee की सेलरी में add कर देंगे और कुछ है क्या सर नहीं बिलकुल इतना ही है तो बड़ा ही तीन पॉइंट के अंदर नहीं इसको अच्छे से explain कर दिया चलिए फटा-फट एक बार आपस देखते हैं कितना पूरा देखना फॉर्स पॉइंट क्या है गाड़ी किसकी है एंप्लोयर की खर्चे भी कौन कर रहा है एंप्लोयर या निगी कंपनी की काड़ी कंपनी खर्चे कर रही है ऑफिस यूज निल प्रस्टनल यूज कर रहा है तो maintenance expense mix यूज कर रहा है तो small कार या बिक कार इस्मोल कार रहे तो अठारा सु प्लस नौसो नौसो तभी होगा अगर ड्राइवर सेलरी हो और यह पर मनते याद रखना बड़ी कार है तो चोई सो नौसो हो जाएगा ओके ये वैलूशन हो जाएगा सेकिंड एंप्लोयर की गाड़ी लेकिन खर्चे इस कौन कर रहा है एंप्लोयर गाड़ी एंप्लोय की खर्चे कर रहा है एंप्लोयर यह गाड़ी यह करमचारी की खर्चे कर रही कंपनी ओफिस यूज निल प्रस्ट्रेशनल यूज कर रहा है तो एक्स्पेंस दोनों यूज कर रहा है मिक्स यूज कर रहा है तो पहले लेना ह amount received from employer employer से किता amount received हुआ उसमें से less करना 1800 और 900 900 तब ही होगा जब driver salary हो यह पर मन्त है फिर जो आएगा वो होगा perquisite value और अगर big car है तो amount received from employer minus करना 2400 पर मन्त प्लस 900 रुपे पर मन्त अगर driver हो तो driver दिया हो तो ओके वो less करने बाद perquisite value आ जाएगी I hope आपको यह बहुत मदद करेगा अगर आपको वास्तों में इससे help मिल रही है इन वीडियो से तो आप प्लीज इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share करे अपने friends के साथ में जो income tax की पढ़ाई कर रही है और चैनल इस वीडियो को like कर सकते हैं और ऐसे वीडियो आपको continue चाहिए तो हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारा आप टेलेग्राम और इस्टाग्राम पेज भी जॉइन कर सकते हैं उन दोनों के लिंक इस वीडियो के नीचे description box में दिये हैं और इसके अलावा अगर आप live classes लेना चाहते हैं paid course लेना चाहते हैं live पढ़ना चाहते हैं presently तो आप हमारा app डाउनलोड कर लीजिए एप का लिंक इस वीडियो के नीचे description box में आपको मिल जाएगा हम मिलते नेक्स वीडियो में आज के लिए इतना हैं तब तक के लिए goodbye and thank you